दोस्तों हमने इंस्ट्राग्राम का अकाउंट तो बना लिया और मैंने पीची ये डेस्टॉप के ओपर आपको समझाया के अकाउंट कैसे बनता है और उसके चंद फंक्शन लेकिन जिसना मैंने आपको पहले भी बताया के इंस्टाग्राम इस डिजाइंड फर मॉबाल फोन तो आई ए सेशन में थोड़ी सी नजर डालते हैं कि मॉबाल फोन एप जब आप डाउलोड करेंगे इंस्टाग्राम की तो वो किस तरह की है उसका यूजर इंटरफेस कैसा है और किस बटन से क्या होता है ताकि नेक्स अपने मोबल फोन भी यूजर रहे हैं तो ऐसा ना हो कि आप डेस्टाप की नॉलिज लेकर वेटे हैं और मोबल फोन के ओपर आपको आइडिया नहीं कि कौन सा फंक्शन कहां से होता है तो सबसे पहले तो अपने मोबल फोन के ओपर डाउनलोड करें अप अगर आपके पा आपकी अपन हो जागी अब अगर आप नोट करें तो ये मेन स्क्रीन है एप की इंस्टाग्राम में कि जो आपके सामने अपीर होगी इस सिमिलर टू फेस्बुक फेस्बुक पे भी इसी तरीके से न्यूस फीड होती है जो मेरे सामने अपीर हो रही है अगर मैं अपनी को मैं follow कर सकता हूं हो सकता है इन लोगों की interest similar हो जो मेरे interest हैं जब मैंने profile बनाया था तो उसमें जो interest मैंने show किये थे वही interest नोगों को हो जिसकी base में instagram मुझे suggest कर रहा है कि आप इनको follow करें या यह वो लोग भी हो सकते हैं जो मेरे email account में कही मैंने इनको कभी कोई email की या इनकी तरफ से मुझे email receive हुई और instagram ने इसको connect किया और या facebook के थोड़ा से चलते हैं और देखते हैं कि user interface पे और buttons कौन कौन से हैं सबसे पहले अगर top पे आप observe करें तो आपको अपनी picture नज़र आएगी और picture के आगे एक blue color का प्लस sign नज़र आएगा और उसके निचे यू लिखा हुआ है आपके instagram पे आपकी होगी यहां चुके मेरा ये profile है तो it's my profile picture और नीचे यू लिखा है और ये plus का निशान है stories इंस्टाग्राम का वो function है कि जिसको use करके आप short small videos upload कर सकते हैं और अपनी daily जिंदगी का हाल बता सकते हैं अपने followers को 24 गहंटे के बाद ये video delete हो जाती है अगर आपने snapchat का कभी नाम सुनाओ जो अगले चलके कुछ sessions के अंदर हम मैं उसके बारे में बात भी करूंगा उसके ओपर भी similar function है कि आपकी जो post की वी चीज़े हैं वो automatic delete हो जाती है और कुछ लोग समझते हैं कि privacy के हिसाब से बहुत अच्छी ये अच्छा function है Instagram आपको ये allow करता है कि आप अगर इस वीडियो को इस stories को delete नहीं करना चाते तो आप इनको save रख सकते हैं और 24 गंटे के बाद भी आपके पास save रहेंगे तो stories को upload करने का simple तरीका है प्लस sign के ओपर click करें और वो आपके सामने camera screen खुल जाएगी आप अपनी वीडियो को record करें और वीडियो को record करने के बाद आप उसको post कर दें and then it will be published to your followers और आपके followers उसको देख सकते हैं और उसको watch कर सकते हैं ज्यादा तर जो function stories को use होता है वो celebrities use कर रहे होते हैं वो डेली के तौर पर अपनी जिन्दगी को record करते हैं एक stories की form के अंदर और followers उसको देख कर उसको पर comment कर रहे होते हैं और reaction दे रहे होते हैं अब उससे नीचे आते हैं नीज़ फीड के ओपर जिससे मैंने पहले बताया कि जो pages आप follow करेंगे उनका content आपके सामने review हो रहा होगा picture के नीचे अगर आप note करें तो एक दिल का निशान बनावा है this is actually the like button Facebook के ओपर like button जो है वो thumb का निशान होता है Instagram के ओपर जो like का button है वो actually दिल का निशान है उसके बाद जो ये आगे bubble है this is actually a comment button जब आप से पर click करेंगे तो you can write a comment over here again Facebook में comment का लफज होता है Instagram का चुके इंटरफिस तोड़ा सा फरक है तो like है दिल और उसके बाद जो comment का button है वो आगे bubble है और the next one is actually जो छोटा सा एक paper सा जहाज बनावा है जब आप से पर click करेंगे तो this is a share button या send to button Instagram इसको send का नाम देता है लेकिन technically ये Facebook की जबान में sharing है जब आपने एक picture ये वीडियो दूसरों के साथ शेर करनी होती है तो आप इस button को press करते है right side पे आप observe करें तो आपको एक छोटा सा button नज़र आएगा ये एक ribbon नुमा button है और जब आप इस पे click करते हैं तो right side corner के ओपर छोटी चे picture, same वही picture अपीर हो रही है इसका मतलब ये है कि आपने इस picture को save कर लिया next time in the future आपने इस picture को जब भी कुछ दोबारा देखने है इस picture Instagram ने आपके लिए save कर दिया और इस button के थूँ आप सको save करते है अगर आपने इसको unsave करना है तो you click that button again and the picture is going to be deleted from your saved list ये तो होगी picture की बात, आपने like भी देख लिए, comment भी देख लिए और sharing भी देख लिए अब बॉटम में आए और बॉटम में navigation bar को देखें सबसे पहले home के ओपर already selected है चुँके home के ओपर news feed ही मैं access कर रहा हूँ इसके अदर मुझे different pictures नज़र आ रही है जिन जिन pages को मैंने follow किया हुआ home के साथ जो दूसरा button है वो है search का magnifying glass जब आप उस पे click करेंगे तो आपके सामने different pictures instagram show करेगा अभी वो तमाम pictures हैं कि जो related हैं आपके interest से या आपने कभी history में review की और review करके आपने उस picture को बंद कर दिया और ये वो तमाम pictures अब आपकी search feed में अपीर हो रही है जेन में रखें कि news feed जो home button पे आ रही है उसके अदर सिर्फ वही content अपीर होगा कि जिन pages को आपने follow किया है लेकिन search feed में वो तमाम content अपीर हो रहा होगा जो आपके interest से match होता है और ये pictures की form में होता है और जैसे जैसे आप इसको scroll down करेंगे तो आप देखेंगे कि इसके अंदर celebrities भी हो सकता हों cricket related pictures भी हों अगर आपने किसी history के अंदर कोई car related picture को open करके view किया तो car related material आपको आपके search feed में मिल रहा होगा और देख रहा होगा this is a very good way to find out pictures और उसके बाद pages को find out करके यहां से follow up बड़े अराम से कर सकते है अगला button जो है वो plus sign का है it's a upload button आपने picture को upload करना है वीडियो का upload करना है तो आप इस button की बंदर से कर सकते है जो आप इस पर click करेंगे तो यह आपकी by default gallery खोल देगा आपके mobile phone के अंदर जो gallery exist करती है plus sign के बाद अगला button जो है अब यह दुबारा दिल का निशान है but this is actually not the like button जो आप इस पर click करेंगे तो आपके सामने एक list खोल जाएगी notifications की Facebook के ओपर globe की शकल के अंदर notification का button होता है जो notification आपको बता रहा होता है Instagram में notification आपको इस दिल के button से बे नजर आ रही होती है जो आप इस पर click करेंगे तो आपको पता लगेगा कितने लोगों ने आपके Instagram पेज को follow किया किस-किस ने आपके page के ओपर comment किया या like किया और किस-किस ने आपको message बेज़ें वो तमाम चीज़ें यहाँ आपके सामने अपीर हो रही होंगे और last button जो है यह जो छोटा सा icon बंदे की shape के अंदर बना हुआ है this is actually a profile page जिदर से आप जाके अपने profile को change कर सकते हैं यहां से एक और चीज़ बड़ी interesting वो है promote का button अगर आप note करें edit profile के साथ promote का button जब आप promote के button पे click करेंगे तो यह आपको ले जाएगा next step के अंदर वापिस Facebook AdWords के अंदर आप promote के button पे click करने के बाद वो मुझे पूछ रहा है कि create promotion करनी है आपके आगे मुझे image दिखा रहा है और right side top के ओपर आपको arrow नजर आ रहा है उस पर जब आप click करेंगे यह tap करेंगे then it will take you to Facebook AdWords or Facebook Ad Managers जो हम आगे जाके पढ़ेंगे के Instagram के case में कैसे use करना है अब दोस्तों इस profile page के ओपर एक और interesting चीज जो मैं आपको बताना चाहता हूँ वो यह है कि आप लोगों को discover भी कर सकते हैं और insights को भी देख सकते हैं right side top के ओपर देखें तो आपको बंदे के icon के आगे plus का निशान बनावा नजरार जब आप उस पर tap करेंगे so you can actually see that Instagram आपको suggest भी कर रहा है कि आप इन लोगों को follow करें Facebook के थूँ जो आपके Facebook के contacts हैं उनको भी आप find out कर सकते हैं या आपके mobile phone के अंदर जो contacts हैं उस में से कौन-कौन लोग Instagram यूज़ कर रहे हैं उनके profile भी आपके सामने अपीर हो रहे होंगे और वो भी आप उसको follow कर सकते हैं अब इसमें question मेरा आप से भी बनता है कि Facebook को तो चलो समझ आगी कि कैसे Instagram को पता लगा कि कौन-कौन से लोग Instagram यूज़ कर रहे हैं Facebook के दोस्तों में से mobile phone के अंदर जो लोग आपने save किये है Instagram को कैसे पता लग रहा है कि इन में से ये लोग Instagram यूज़ करें और आपको इनको follow करना चाहिए Instagram एक function आप से हमेशा start में बूचते है profile बनाते हैं Facebook भी पूचते है कि आपने अपने mobile phone number add करना है और जब आप अपने mobile phone number add करते हैं तो वो data Facebook के अंदर store हो जाता है जिसकी base के ओपर Facebook आपको आगे जाके suggestions देता है कि ये लोग भी Instagram को use करें hence you should follow them इसके बाद इसके साथ इस icon के साथ दूसरा icon है insights का वो तमाम data जो आपके profile से related है वो इस icon के थूरू आप access कर सकते हैं दोस्तो गबरानी की ज़रूरती इन में से काफी ऐसे functions हैं जो desktop या laptop version में available नहीं होंगे इसी विज़ाए से मैं इसको mobile phone के ओपर आपको शोग कर रहा हूँ क्योंकि Instagram ज्यादतर mobile phone को ही use करके इस्तमाल किया जाता है तो जब next time आप mobile phone यूज़ कर रहे होंगे तो आपको पता होना चाहिए के discovering का button का है और insights का button का है क्योंकि inside के button को आप अकसर use कर रहे होंगे अपनी marketing campaign के अंदर और last के अंदर अगर आपने Instagram को use करके किसी को message करना है तो simple button right side top के ओपर आपको वही paper plane की तरह का button नजर आएगा उस पर जब आप click करेंगे तो आपके वो तमाम profile अपीर हो रहे हो रहे होंगे कि जिनको आपने follow किया है मैंने चूंकि अपना नया profile बनाया है और मैंने भी एक page को फालो किया हुआ है इसे विज़े से सिर्फ एक ही page में नजर आ रहा है लेकिन अगर आपके Instagram पे आपके और दोस्त एड़िट हैं तो वो तमाम यहाँ peer हो रहोंगे जिनके profile पे click करके आप उनको message भी पेज़ सकते हैं pictures भी पेज़ सकते हैं डिलीट होने के बाद अगर कोई stories आपने save करनी हो कहां से आपको पता लगेगा अपने profile को आपने change करना है उसमें को picture चेंज करनी है या कोई details चेंज करनी हो कहां से होगी इन तमाम चीज़ों को explore करें अपने तोर के ओपर कोई बहुत ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है आज से बिलकुल basic किसम की technology है basic किसम की app है और इसको practice कीजिए understand कीजिए ताके आगे जाके आप Instagram related marketing activities कर सकें